अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ चिकन मसाला बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए हम पैन में एक टेबल स्पून डालेंगे तेल। तेल के गर्म होते ही इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबल स्पून धनिया और एक टीस्पून सौंफ, एक दालचीनी का टुकड़ा, छः लाल मिर्च, दो छोटी इलायची, दो लौंग और एक टीस्पून काली मिर्च। इसे हम डाल देंगे और सारे मसालों को हम अच्छे से भुनेंगे तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए धीमी आंच पे। यहाँ पे हमने इसे भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कच्चा नारियल कद्दूकस किया हुए। हमने आधा नारियल, आधे छोटे नारियल को कद्दूकस करके लिया है और ये कच्चा नारियल है। और इसे डालने के बाद इसे हम अच्छे से भुनेंगे तकरीबन चार पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे और साथ ही में डालेंगे दस कढ़ी पत्ता। तो चलिए अच्छे से इन सारी चीज़ों को हम भून लेते हैं। यहाँ पे हमने तमाम मसालों को अच्छे से भून लिया है, सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी हैं। बस फ्लेम को बंद करेंगे, इसे ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसमें थोड़ा पानी डाल करके हम मसाले को तैयार कर लेंगे। चलिए अब हमने यहाँ पे जो है कढ़ाई में तेल लिया है, तेल गर्म है तो इसमें हम ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता और एक टीस्पून ऐड करेंगे ज़ीरा। थर्टी सेकेंड के लिए फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी साइज़ की प्याज और प्याज के सॉफ्ट हो जाने तक हम इसे पका लेंगे। यहाँ पे प्याज सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर, छोटे छोटे पीसेस में कट किया हुआ। टमाटर के भी सॉफ्ट हो जाने तक हम इसे पकाएंगे। यहाँ पर टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं तो अब हम इसमें 500 ग्राम ऐड करेंगे चिकन। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक ऐड करेंगे टेस्ट के मुताबिक और डाल करके सारी चीज़ों को हम अच्छे से भूनेंगे तकरीबन सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। चिकन अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाला जिसे हमने तैयार किया था, सारे खड़े मसाले, गरी और कड़ी पत्ते वाला। इसे डालने के बाद थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे पानी और वन फोर टीस्पून ऐड करेंगे हल्दी का पाउडर। और अब मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे। तो मसाले को हम ढक करके भूनेंगे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए धीमी आंच पे। यहाँ पर मसाले को भुनते हुए आठ नौ मिनट हो चुका है। देख सकते हैं मसाले से तेल अलग हो चुका है, अच्छे से भुन चुका है मसाला। तो बस अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप के जितना पानी, बहुत ज़्यादा नहीं पानी ऐड करना है। इसे डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और धीमी आंच पर ढक करके चिकन के हंड्रेड परसेंट कुक हो जाने तक पकाएंगे। बीच में एक आध बार चेक भी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने चिकन को 20 मिनट तक पका लिया है। हमने एक बार खोल के चलाया भी था और यहाँ पे चिकन कुक हो चुका है। तो बस एक टेबल स्पून डालेंगे धनिया की पत्ती और डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये बहुत ही मज़ेदार चिकन मसाला रेडी है। आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।